मंगलवार को काला फेपल तैसिल के ग्राम मुहम्मद पूर मचनाई में अचानक 100 हर्स पावर का ट्रास्फर्मर ब्लाश्ट हो गया जिसमें से एक बड़ा सा आग का गुबार निकला जिसे देख हर कोई हैरान हो गये क्योंकि यहां पहली बार इस तरह का नजारा देखा गया ग्रामिनों ने इस तरह का आग का गुबार टीवी पर यूद्ध के बंबारी के दोरान देखा था आज अपनी आखों से यहां आग का गुबार देख हेरान हो गये दरसल महमत पूर मचनाई गाउ में पूर्व में 200 हर्स पावर का एक ट्रासफर्मर लगा हुआ था जो की खराब होने से यह विद्धूत विभाग के करमचारियों द्वारा दो ट्रासफर्मर सो सो हर्स पावर के लगा दिये जिससे परियापत बिजली नहीं मिल पा रही थी वहीं ओवरलोड होने की वज़े से मंगलवार को अचानक एक ट्रासफर्मर में ब्लास्टिंग हो गई जिससे आग का गुबार निकला प्रतिक्ष दर्शी महमत पूर मचनाई गाउं के सरपंच रामेश्वर कलमोदिया ने बताया कि ये ब्लास्टिंग से दस मिनट पूर वही ट्रासफर्मर के समीफ हम कारी कर रहे थे एवं ब्लास्टिंग के दोरान कुछ ही दूरी पर थे अचानक ब्लास्टिंग देख हैरान हो गए जिसका वीडियो भी हमने मोबाइल में केत किया इसके साथ ही सरपंच रामेश्वर कलमोदिया ने कहा कि कई बार विदूत विभाग के अधिकारियों को ट्रासफर्मर बनलने के लिए आवेदन दिया परंतु सुनवाई नहीं हुई सुजालपूर से ब्रेजडा ठोड की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले